पूरात्रा सुरू होने ही वाली है जिसके लिए मंदीर पूरी तरसे सजाई पूरी तरसे कर ली गई है लेकिन इस वर्स होगा कुछ खास तो अगर आप यहीं निकटती वड़ती होंगे तो आइधिंक आप यहां आका देख सकते हैं यह फूलों से सजाई गई आज जो ढख दी गई है क्योंकि जो उपर से जो सीद गिरती है इसके कारण से खराब हो जा से जुए डेख सकते हैं इसके ऊपर फिये लगेगा यह फाइनली देखने में इस वर्स सुधा शुदर लगेगा और आज दिन है संड़े और संड़े की दिन पर माचंधिन मस्तिके मंदीर बहुत ज़ादा भीड़ होता है तो फाइनली आप शोब ही माचंधिन मस्तिके मं अधर मैं अभी नहीं जा सकता हूँ क्योंकि अभी गेट यहां पर बंद कर दी गई है बहुत ज़्यादा भीड़े अभी आप इस लैन से ही अंज़ा लगा सकते हैं कि कितना ज़्यादा आज माचिन मस्तिके मंदिर पर भीड़ोगा तो फाइनली नवरात्ता सुरू होने के बाद और भी ज़्यादा इस मंदिर पर भीड़ सुरू हो जाती है और मंदिर भी बहुत अच्छी खासी सचाई जाएगी फाइनली आप देख सकते हैं कि उसका डैकरोट किस तरह से बिया जा रहा है फाइनली मैंने आपको एक डेमो दे दिया था कि यहां पर एक बहुत बड़ी स्वीलिंग बनाई जाएगी जो आप सभी उसे देख सकते हैं और फाइनली इसके बाद इधर जो है बहुत अच्छे सजाई जाती है फूलों से और यह पट्टी एक वर्स सजाई जाती है जो बहुत ही अच्छे खासी होती है लेकिन इस वर्स बहुत ही खास होगा हर साल क्या पेशा इस वर्स कुछ आपको नया देखने को मिलेगा तो फाइनली अगर आप माचिनमस्ति के मंदिर आते होंगे तो और कुछ दिन का वेट कीजिए फाइनली ज्यादा ही नहीं मतर एक दो दिन और रुख चाहिए उसके बाद आपको माचिनमस्ति के मंदिर आए ताकि आपको पच्छताना नहीं पड़े और फिर बहुत ही और भी कुछ बहुत हैं आप यहां आतार उस टैम देख सकते हैं तो फाइनली मैं अभी आपको देखा देता हूँ कि मंदिर पर आज कितना ज्यादा फीड है मैं अभी पूरा जूम कर रहा हूं अभी आप देख सकते हैं कि यह जो केमपस है वो केमपस पूरी तरसे भर जो यात्रियों के लिए बनाई गई थी वो भी भर गए हैं आप देख सकते हैं मंदिर के सारे केट बंद कर दिये गए हैं और दो गेट ही सिर्फ खोली गई है एक इन का और एक हाट का तो यह अभी मंदिर का मैंने आपको अपडेट दे दिया और मैं जब साम में वीडियो से भी दिखाऊंगा हमारी चैनल पर बनी रहे हैं और अगर हमारी चैनल पर आप नहीं आए हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए बगल में बेल आइकन है उसको प्लेस कर दिजिए ताकि जब भी कभी मैं इस तरह का वीडियो अप्लोड करूं तो आप तक पी किसाना है धन्युक्राइब